Hi friends, welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, UGC NET June 2023 examination जो है वो अभी बहुत पास आ चुका है। अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो नहीं आया, बट कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है। डेट्स हालाँकि पहले ही उन्होंने अनाउंस कर दी थी, तो उसके अकॉर्डिंग हमारा एग्जामिनेशन ज्यादा दूर नहीं है। और अभी आपकी क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए इन लिमिटेड डेज में, वो आपके साथ मैं इस सेशन में डिस्कस करूँगा। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए मूव ऑन करते हैं और बात करते हैं स्ट्रेटेजी की। तो सबसे पहले तो ये सवाल उठता है कि कितना समय हमारे पास अवेलेबल रहेगा अभी नेक्स्ट एग्जामिनेशन के लिए। सभी एस्पिरेंट्स के माइंड में कहीं ना कहीं ये चीज तो जरूर चल रही होगी और मुझे लगता है कि कम से कम आपके पास 50 दिन का समय जरूर होगा। एक कंजर्वेटिव सा एस्टिमेट है 50 डेज का समय जरूर होगा, बट 50 डेज आपकी पढ़ाई के लिए अवेलेबल आपके पास नहीं है, क्योंकि इसमें से लास्ट के 10 दिन तो आपको और बहुत सी चीजें करनी होगी। मेरा मानना है कि अराउंड 40 डेज है जिसमें आपको सीरियस प्रिपरेशन यहाँ पे करनी चाहिए। सब कुछ छोड़ छाड़ के, सब कुछ भूल भाल के, बाकी सब चीजें चलती रहेगी। सीरियस प्रिपरेशन आपको इन 40 डेज में करनी है और अगर आपने ऐसा कर लिया तो आप एक अच्छी खासी कवरेज कर लेंगे अपने इस सिलेबस की, इस एग्जामिनेशन के लिए। तो 40 डेज में आपको आपका सिलेबस भी कवर करना है। फोकस होना चाहिए क्वालिटी पे, ना कि क्वांटिटी पे। रेदर देन कि आप चार कोर्सेज ज्वाइन कर लें, आप एक ही कोर्स ज्वाइन करें और उसे अच्छे से करें। रेदर देन चार किताबें खरीदे, आप एक ही किताब ले और आप उस किताब को अच्छे से करें। हाँ, पर वो किताब कॉम्प्रिहेंसिव होनी चाहिए, कोई बहुत पतली किताब से आजकल एग्जामिनेशन निकलते नहीं है। और इसके अलावा आपका फोकस होना चाहिए अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करने पे। अभी वो याद करने वाले समय गए, जैसे आप केवल याद नहीं कर सकते कि एनपीवी के ये मेरिट्स है, ये डीमेरिट्स है। अभी आपको जो सवाल आएगा वो एनालिटिकल आएगा, घुमा फिरा के आएगा। तो आपको एनपीवी के जो मेरिट्स हैं उसमें ये परखना है कि एनपीवी का ये मेरिट क्यों है। जैसे उसका मेरिट है, it considers time value of the money, तो क्यों उसका मेरिट है आपको पता होना चाहिए, है ना। केवल रट्टे लगाने से बात नहीं बनेगी। बाकी देखो Previous year की प्रैक्टिस तो साथ साथ चलती रहनी चाहिए, वो आपको यहाँ पे करनी है। और कैसे कैसे आपका डिटेल में स्टडी प्लान होना चाहिए वो आगे आपके साथ डिस्कस करूँगा। और लास्ट के 10 डेज देखो आपको रखना है रिवीजन के लिए। और बहुत सी चीजें ऐसी होती है जिनको रट्टा लगा के जाना पड़ता है, जैसे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, कौन से पर्सन ने कौन सी थ्योरी दी है, कौन से पर्सन ने कौन सी किताब लिखी है, तो ये सब चीजें आपको लास्ट में रट्टा लगा के जानी होती है, तो उनके लिए आपको ला, लास्ट के कुछ दिन रखने ही पड़ेंगे फैक्चुअल लर्निंग के लिए। और इसके अलावा लास्ट में आपको फुल लेंथ मॉक्स भी कुछ लगाने हैं। ऐसा नहीं कि डायरेक्टली एग्जाम ही जाकर देना है, पढ़ाई करके डायरेक्टली एग्जाम में जाकर बैठना है, ऐसा नहीं है। घर से भी फुल लेंथ मॉक्स लगा के जाना है ताकि आपका कुछ हैबिट हो ऐसे तीन घंटे बैठ के एग्जाम देने का। और लास्ट में आपको कुछ करंट अफेयर्स भी देखने चाहिए, क्योंकि आजकल एग्जामिनेशन में करंट अफेयर्स भी पूछे जा रहे हैं। तो लास्ट के दस दिन तो इन सब चीजों में निकल जाएँगे, बट अभी जो 40 डेज है they are very very crucial, very very important. और क्या आपका स्ट्रेटेजी होना चाहिए वो अभी आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करते हैं।
तो प्यारे दोस्तों, हमारी जो स्ट्रेटेजी आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं उसको अलग-अलग तरीके से डिस्कस करेंगे। बिगिनर के लिए, नेट क्वालिफाइड के लिए, सबके लिए अलग-अलग तरीके से स्ट्रेटेजी हमने आपके लिए डिजाइन किया है। तो अभी सबसे पहले बिगिनर की बात कर लेते हैं। तो अगर आप अभी एक बिगिनर हैं तो आपका फोकस होना चाहिए कि आप सिलेबस की ओवरऑल कवरेज, ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग यहाँ पे ऑब्टेन कर लें। अभी आप बहुत ज्यादा डीप में हर चीज को नहीं पढ़ सकते, बट अभी आप ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग ले सकते हैं कि हाँ ये मेरा सिलेबस है और इसके अंदर ये ये टॉपिक्स है और इन टॉपिक्स का मतलब क्या है, बेसिक आइडिया क्या है। You should have that basic understanding. और ये आपको अंडरस्टैंडिंग मिल सकती है Paper 2 के लिए। Everstudy Classes के Free Snapshot नोट्स अवेलेबल है हमारी ऐप पे और हमारी वेबसाइट पे। आप हमारी ऐप या वेबसाइट पे जा सकते हैं, वहाँ पे साइन अप करके आपको फ्री कोर्सेज के अंदर ये कोर्स दिख जाएगा, Free Snapshot course. वहाँ से आपको यूनिट वाइज Snapshot नोट्स मिल जाएँगे जिनको आप रेफर कर सकते हैं ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो वो आपके लिए हेल्पफुल डेफिनेटली यहाँ पे रहेगा। अब देखो, केवल उतना कर लेने से हमारे पास क्वेरीज आती है कि केवल उतना ही करके चले जाएँ क्या? देखो, ये कोई आपका यूनिवर्सिटी का बीकॉम एमकॉम का पेपर नहीं है कि आपने 5 सवाल किए वहाँ पास हो जाओगे। ये ऐसा पेपर नहीं है, ये कॉम्पिटेटिव पेपर है जिसमें आपको औरों से आगे निकलना है। तो this is the bare minimum that should you that you should do. ये तो आपको करना ही है। इसके अलावा आपको और भी चीजें करनी पड़ेगी अगर आप बाकियों से ऊपर कॉम्पिटेटिव एज ऑब्टेन करना चाहते हैं। तो इसके लिए आपको पिछले एटलीस्ट 5 सालों के, आप ज्यादा कर सकते हैं तो ज्यादा कीजिए, कम से कम पिछले 5 सालों के आपको Previous year क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। और मैंने यहाँ पे एक वर्ड हाईलाइट किया है, एनालिटिकली, आपको एनालिटिकली सॉल्व करने हैं। तो ऐसा नहीं कि आपने देखा कि हाँ क्वेश्चन आया और उसका आंसर ये था, इससे बात नहीं बनेगी। आपने कहा कि क्वेश्चन आया कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 पूछा हुआ है तो मैंने याद कर लिया कि ये इन्वेंट्री से जुड़ा हुआ है, तो ऐसे बात नहीं बनेगी। आपको ब्रॉड एरिया पकड़ना है कि हाँ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड पे सवाल आया है तो आगे भी आ सकता है, तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में मेरे को सारे याद करने हैं। इंड एएस पे सवाल आया तो आगे किसी और इंड एएस पे आ सकता है, तो इंड एएस मेरे को सभी याद करने हैं। क्योंकि ऐसा नहीं है कि पिछली बार जो सवाल आया वो इस बार भी वही आएगा। ऐसा आपके यूनिवर्सिटी में होता है, यहाँ नहीं होता। तो यहाँ पे आपको ब्रॉड टॉपिक पकड़ना है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ब्रॉड टॉपिक है तो इस पे आगे भी सवाल आ सकता है, तो वो आप याद कर लीजिए। और ऐसे सवाल रिपीट होते हैं, जैसे आपके आईटीआर फॉर्म है तो आईटीआर फॉर्म पे हर बार सवाल रिपीट होता है, तो आपने आईटीआर 2 नहीं याद करना, आपको सारे आईटीआर फॉर्म्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो Previous year क्वेश्चंस को एनालिटिकली सॉल्व करना है, क्वेश्चन का जो कंसेप्ट है उसे पकड़ना है, एक ऑप्शन के साथ साथ जो बाकी ऑप्शंस दिए गए उनको भी आपको समझने की कोशिश यहाँ पे करनी है, उनके बारे में भी क्लैरिटी होनी चाहिए। और देखो Previous year क्वेश्चन जब आप लगाएँगे ना तो आपको अपने वीक एरियाज पता लग जाएँगे। जैसे आप मान लीजिए अकाउंटिंग के Previous year लगा रहे थे और आपको समझ ही नहीं आ रहे, मार्केटिंग के लगा रहे थे और आपको समझ ही नहीं आ रहा कुछ उसके अंदर, तो that is your weak area. और इस वीक एरिया पे आपको और अभी डिटेल में काम करना है, और उस डिटेल में आपको जो काम करना है उसके लिए आपको स्ट्रेटेजाइज करना पड़ेगा कि आप कैसे उस पर डिटेल पे काम करेंगे। मे बी आप कोई कोर्स ज्वाइन करेंगे, मे बी आप उसका कोई बुक पढ़ेंगे, मे बी आप कहीं और से उसकी तैयारी करेंगे, बट उस पर आपको और डिटेल में काम करना पड़ेगा। क्योंकि अगर आप ये सोच रहे हैं कि 3-4 यूनिट अगर मेरे को नहीं भी आते हुए तब भी पेपर हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। आज का पेपर बहुत कॉम्पिटिटिव है और कुछ सवाल तो ऐसे आएंगे ही आएंगे जो आप नहीं सॉल्व कर सकते। चाहे आप पूरा का पूरा आपका जो सिलेबस है उसको स्ट्रॉन्ग करके चले जाएं, तब भी आप 150 के 150 क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर सकते। तो ऐसे क्वेश्चंस हमेशा रहेंगे जो आपकी रीच से बाहर होंगे, और अगर आप खुद से और भी चीजें छोड़ के चले जाते हैं तो काफी सारा पेपर आपकी रीच से बाहर हो जाएगा और आपका गोल आप अकम्प्लिश नहीं कर पाएंगे। और देखो साथ ही साथ आपका जो Paper 1 वाला पोर्शन है उसमें जो आपके कंसेप्चुअल यूनिट्स हैं वो तो आपको पढ़ना ही है, जैसे टीचिंग रिसर्च है, हायर एजुकेशन है, ये तो आपको पढ़ना ही है, आईसीटी आपको पढ़ना ही है। बट आपके कुछ प्रैक्टिस वाले यूनिट्स भी हैं उसके अंदर, जैसे आपका लॉजिकल रीजनिंग है, आपका मैथ्स है, आपका डीआई है, आपका कॉम्प्रीहेंशन है। तो इन चीजों की प्रैक्टिस जो है ना काफी लोग करते ही नहीं है और एग्जाम में जाकर पहली बार इनको अटेम्प्ट करते हैं, तो वहां पे इनके ऊपर बहुत टाइम वेस्ट होता है और गलतियां भी बहुत ज्यादा होती है। तो हैबिट बनाइए कि कम से कम आपको एक घंटा या आधा घंटा तो कम से कम डेली आपको इन टॉपिक्स की भी प्रैक्टिस करनी है। किसी दिन मैथ्स कर लो, किसी दिन डीआई कर लो, किसी दिन एलआर कर लो, किसी दिन कॉम्प्रीहेंशन कर लो, बट आपको ये चीज डेफिनेटली यहाँ पे करनी करनी है, नहीं तो एग्जामिनेशन में आपको दिक्कत आएगी। अगर आप एक बिगिनर हैं और ये चीजें कर लेंगे, मैं गारंटी देता हूं कि आप अपने गोल के नजदीक जरूर पहुंच जाएंगे। बाकी आपके ऊपर है कि अकम्प्लिश होगा नहीं होगा, लक के ऊपर है अकम्प्लिश होगा नहीं होगा, बट आप ये चीजें करने से कॉन्फिडेंट फील करेंगे और अपने गोल के करीब जरूर पहुंच जाएंगे। तो चलिए बात है उन एस्पिरेंट्स के ऊपर जिन्होंने पढ़ाई तो करी है, एग्जामिनेशन भी दिया, बट अभी नेट भी क्लियर नहीं कर पाए। मे बी उनके माइंड में मिसकंसेप्शन था कि कुछ सिलेक्टिव स्टडी से ये एग्जाम क्रैक हो जाएगा, या फिर उनको लग रहा था कि ऐसे ही पेपर दे देंगे तो पास हो जाएगा। तो नहीं भैया, ऐसे ये पेपर पास नहीं होता है। तो अगर आप एग्जामिनेशन की तैयारी कुछ हद तक कर चुके हैं बट अभी भी आपका नेट भी अकम्प्लिश नहीं हुआ, तो I am sure कि आपके काफी सारे वीक एरियाज होंगे, वीक सब्जेक्ट्स होंगे जिन पे आपको वर्क करना होगा और वो आपको डेफिनेटली पता होगा। तो अपने आप से पूछिए मेरे क्या वीक एरियाज है। आपने प्रीवियसली एग्जामिनेशन दिया, उसमें आपका स्कोर देख के भी आपको पता लग जाएगा कि मेरा क्या वीक एरिया है, Paper 1 वीक है, 2 वीक है, Paper 2 में भी कौन सा पर्टिकुलर पार्ट वीक है, उसको आइडेंटिफाई कीजिए और उस पर काम करना शुरू कर दीजिए। नहीं तो इस बार भी वही पार्ट आपको दिक्कत देगा और इस बार भी आप नेट से भी चूक जाएंगे। तो वीक एरियाज पे आपको वर्क करना है और साथ ही साथ जो Previous year क्वेश्चंस है उनको एनालिटिकली सॉल्व करना है, जैसा मैंने आपको पहले बताया। तो यहाँ पे भी आपको Previous year सॉल्व करना है, बट यहाँ पे आपको कम से कम पिछले 10 सालों की कोशिश करनी है कि आप Previous year के पेपर सॉल्व करें। 2012 से I think आपकी कोशिश होनी चाहिए कि आप Previous year papers को यहाँ पे सॉल्व करें। बाकी एमसीक्यू की प्रैक्टिस आपकी डेली चलनी चाहिए। अगर आपकी सिलेबस की कवरेज अच्छी खासी हो चुकी है तो डेली एमसीक्यूज कीजिए, जिसमें Previous year क्वेश्चंस को पहली प्रायोरिटी दीजिए। इसके बाद आपके यूनिट वाइज मॉक्स हैं और फुल लेंथ मॉक्स हैं जिनको आपको लगाना है, और Paper 1 की प्रैक्टिस आपको भी डेली बेसिस पे करनी है और आपको टाइमर भी साथ में लगाना है। तो आप डीआई का क्वेश्चन कर रहे हैं तो टाइमर लगा होना चाहिए कितने टाइम में मुझे कर लेना है, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपका पेपर नहीं पूरा होता अगर आपको टाइम लिमिट में करने की आदत नहीं है। तो अगर आपका पेपर पिछली बार भी इसी वजह से छूट गया था और आप अपने जो गोल है उसे अचीव नहीं कर पाए थे, तो इस बार टाइमर लगा के प्रैक्टिस कीजिए, मॉक्स लगाइए। और Paper 1 में जो डीआई है, कॉम्प्रीहेंशन है, ये काफी टाइम ले लेते हैं, तो इनकी प्रैक्टिस आपको टाइमर लगा के करनी है, अंडर प्रेशर करनी है, ताकि आप थोड़ा सा एग्जामिनेशन ओरिएंटेड हो जाए, एग्जामिनेशन वाली फील आ जाए और एग्जाम में जाकर आपको ये रूटीन का काम लगे, आपको इसमें दिक्कत ना आए। चलिए बात है हमारे ऐसे दोस्तों की तरफ जिन्होंने पढ़ाई काफी करी है, नेट भी क्वालिफाई कर लिया, बट अभी जेआरएफ से चूक रहे हैं, जेआरएफ से कुछ मार्क्स से चूक जाते हैं, उसे अकम्प्लिश नहीं कर पा रहे। तो देखो अभी मुझे लगता है कि आपने पढ़ाई काफी सारी कर ली है, काफी अच्छे से आपको कंसेप्ट क्लैरिटी होगी, बट मे बी कुछ चीजें ऐसी हो जिनकी आपको कंसेप्ट क्लैरिटी ना हो, तो उनको आइडेंटिफाई करके कवर अप कर लो। और इसके साथ साथ अभी आपको जो है ना रिवीजन करना है एमसीक्यूज के थ्रू। मे बी अगर आप अपने नोट्स वगैरह उठाएँ या फिर पुराने आपके क्लासेस वगैरह उठाएँ, आपको लगे कि ये चीजें मेरे को ऑलरेडी आती है और आपको वो बोरिंग लगे, तो इसीलिए बेहतर है कि आप एमसीक्यूज उठाएँ और उनसे रिवीजन करें। एमसीक्यूज में अगेन पहली प्रायोरिटी Previous Year Questions को दीजिए और उसके बाद मॉक्स को दीजिए। डेली आपको कोशिश करनी है कि आपको कम से कम एक यूनिट वाइज मॉक डेली लगाना है और हर संडे को आपको फुल लेंथ मॉक जरूर लगाना है। This should be your basic habit, ये आपका टाइम टेबल में इंक्लूड हो जाना चाहिए। और देखो आपको जो फुल लेंथ मॉक अटेम्प्ट करना है ना, उसमें भी कोशिश करो कि आप ढाई घंटे में मॉक अटेम्प्ट करो। एग्जाम में आपको तीन घंटे मिलेंगे, बट वो तीन घंटे में और बहुत सी हलचल होती है, दिमाग में प्रेशर होता है और वो तीन घंटे अराउंड ढाई घंटे के बराबर ही बन जाते हैं। तो अभी आप घर में बैठ के कंफर्ट जोन में मॉक अटेम्प्ट कर रहे हैं तो उसमें कोशिश करो कि ढाई घंटे में ही आप उसे अटेम्प्ट करें। और इसके अलावा प्यारे दोस्तों आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि आप पिछले पंद्रह सालों के प्रीवियस ईयर्स को सॉल्व करके जाएँ और यहाँ पे भी आपको एनालिटिकली सॉल्व करना है, आपको केवल करेक्ट आंसर नहीं देखना, आपको क्वेश्चन को अच्छे से डीकोड करना है, उसकी तह तक जाना है, सभी ऑप्शंस को परखना है, ताकि आपको अगर कोई ऐसा सवाल जो कि इनडायरेक्टली इससे रिलेटेड हो वो आगे पूछा जाए तो आप उसे आंसर कर सके। देखो अभी मैं आपको एक मजे की बात बताता हूँ कि अभी मैं आपके लिए सेशन रिकॉर्ड कर रहा था बिजनेस मैनेजमेंट और एचआरएम का, अभी कल ही रिकॉर्ड कर रहा था, तो उसके अंदर मैंने यहाँ पे क्या देखा कि आपके काफी सारे जो सवाल है ना इसमें टेढ़े वाले सवाल जिसका आंसर कोई कोई कर पाता है, वैसे टेढ़े वाले सवाल जो है, सीधे सीधे सवाल तो चलो ठीक है, जो टेढ़े वाले सवाल है ना उसमें से कम से कम चार पाँच सवाल ऐसे थे जो कि पिछले दो सालों के पेपर से 2022 और 2021 के पेपर से उठ के आए थे इनडायरेक्टली, यानी कि किसी ऑप्शन जो कोई और दे रखी थी उस पर सवाल पूछ लिया, पहले मैच द फॉलोइंग था अब डायरेक्ट पूछ लिया, ऐसे घुमा फिरा के सवाल पूछ लिया, रिपीट कर लिया इनडायरेक्टली, तो ऐसा रेपिटेशन आगे भी हो सकता है। और अगर ऐसा टेढ़े सवालों में रेपिटेशन हो जो कि कोई कोई पर्सन ही कर पाता है तो that is going to give you competitive edge, ठीक है। तो इसीलिए आपको Previous Year Questions को एनालिटिकली सॉल्व करना है, केवल आंसर देख के छुट्टी नहीं करनी है।
और इसके अलावा Paper 1 की प्रैक्टिस आपकी भी डेली बेसिस पे चलनी चाहिए। टाइमर लगा के प्रैक्टिस कीजिए, Paper 1 के जितने भी मैक्सिमम शिफ्ट के आपको एमसीक्यूज मिलते हैं उनकी प्रैक्टिस कीजिए। तो this should be your basic strategy to prepare for JRF for the upcoming examination. आपको मोटिवेटेड रहना है। मे बी आपको लग रहा हो कि अरे ये एग्जाम अब मेरे लिए नहीं है, आप सोच रहे हो कि छोड़ दे अभी प्रिपरेशन को, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। अभी एग्जामिनेशन बहुत पास है, अगले महीने एग्जामिनेशन है, तो ये वाला अटेम्प्ट आपको डेफिनेटली जरूर जरूर देना चाहिए। गिव एटलीस्ट वन शॉट। जो भी आपको लग रहा है कि कुछ वीक एरियाज है उन पे वर्क करके जाइए, प्रैक्टिस भरपूर करके जाइए और मेरे कहने पे अगला अटेम्प्ट भी जरूर देकर आइए। क्या पता आपकी लॉटरी निकल जाए और आपका जेआरएफ यहाँ पे हो जाए। एंड प्यारे दोस्तों, आप अपनी प्रिपरेशन में Everstudy Courses की भी मदद ले सकते हैं। तो आपको चाहे previous year के सवाल चाहिए हो, चाहे Test series करनी हो एग्जामिनेशन लेवल की, और अगर आपको कंप्लीट कवरेज चाहिए, वीडियो क्लासेस चाहिए, नोट्स चाहिए, सब कुछ डिटेल में चाहिए, तो आप पूरे कोर्सेज को चेकआउट कर सकते हैं। Commerce और Management के लिए हमारे पास डिफरेंट कोर्सेज अवेलेबल है और इन पे रेगुलरली हमारे कुछ कुछ डिस्काउंट्स ऑफर्स भी चलते रहते हैं, तो आप इन कोर्सेज को चेकआउट कर सकते हैं। आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ये नंबर आपको नीचे यहाँ पे दे रखा है। एंड प्यारे दोस्तों, क्योंकि अभी हमारे जून एग्जामिनेशन में समय कम है और आपकी रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए हमने अपने कोर्सेज में एक नया वैलिडिटी ऑप्शन ऐड कर दिया है। तो Paper 2 या फिर Paper 1 plus 2 Commerce Management का अगर आप कोर्स चेकआउट करते हैं तो उसमें आपको एक और नया वैलिडिटी ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको सारे कंटेंट का एक्सेस मिल जाएगा, including video classes, notes, test series, PYQs, current affairs, weekly live mentorship session, सब चीजों का एक्सेस आपको मिल जाएगा विद अ वैलिडिटी ऑफ 60 डेज। और आप यहाँ पे इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं एट अ 35% डिस्काउंट, जिसमें आफ्टर डिस्काउंट आपका जो प्राइस है वो 4000 से भी कम रह जाएगा और आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग Paper 2 या फिर Paper 1 प्लस 2 का कोर्स भी अब ले सकते हैं एक लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए। तो प्यारे दोस्तों, लास्ट में इतने कहूँगा कि अभी एग्जामिनेशन की नोटिफिकेशन का इंतजार मत कीजिए, अपना प्रिपरेशन जो है फुल फ्लेज तरीके से स्टार्ट कर दीजिए। बाकी सब चीजें होती रहेंगी, उनको एक बार साइड पे रख दीजिए और अभी अपना पूरा पूरा जो फोकस है अपने इस एग्जामिनेशन पे रखिए और उसमें अपना बेस्ट शॉट आप देकर आइए। आज के लिए इतना ही, मिलते रहेंगे रेगुलरली आपके साथ और सेशंस में। Thank you, bye, take care, all the best.